सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप सब अच्छे होंगे एंड मैं भी अच्छा हूँ। सो गाइस, मैं आपको बता दूँ कि अगर अभी आप फिलहाल से मेरे वीडियो देख रहे होंगे तो आप सभी को पता होगा कि अभी हम लोग बी फार्मा सेकेंड ईयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी कि थर्ड सेमेस्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमने आपसे डिस्कस करे थे, जिसमें हमने सारे ही सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे डिस्कस किए थे और हमने इसमें आपको लॉन्ग प्लस शॉर्ट क्वेश्चंस की सीरीज़ प्रोवाइड करी थी। अभी फ़िलहाल में हम लोग इसके solution कर रहे हैं और आज के हम इस वीडियो में देखने वाले हैं Pharmaceutical Engineering के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की solution सीरीज़, ठीक है, जिसमें कि हमने आप लोगों को इसकी यूनिट फर्स्ट का जो पहला क्वेश्चन है उसके हमने आपको solution प्रोवाइड कर दिए थे, वीडियो भी हमने प्रोवाइड करी थी और इसके नोट्स भी प्रोवाइड कर दिए थे अपने टेलीग्राम चैनल में। अगर आपने नहीं देखा है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रहा हूँ, आप जाके वहाँ से देख सकते हैं और इसके नोट्स भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और आज के इस हम लोग वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं इसका सेकंड क्वेश्चन जो कि है state and derive Bernoulli's theorem या फिर derivation of Bernoulli's theorem. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आता है कई बार सेवन मार्क्स में, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सो बेसिकली आपको हम जितना बता रहे हैं और जितना ही आपको इसमें येलो कलर से अंडरलाइन मैंने किया उतना ही आपको लिखना है, ठीक है। और साथ ही साथ थोड़ा सा मैं जल्दी आपको पढ़ाऊंगा क्योंकि एग्जाम आपके बहुत जल्दी होने मतलब आने वाले हैं, तो मैं चाहता हूं कि जल्दी से जल्दी हम सारी चीज़ों को बाइंड कर सकें, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सो क्या है, Bernoulli theorem is a application of law of conservation of energy flow of fluid. इसमें क्या होता है, ये एक लॉ है जो कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी और फ्लो ऑफ फ्लूइड पे क्या है, डिपेंडेंट है, ठीक है। ये इंडिकेट करता है एनर्जी बैलेंस ऑफ फ्लूइड, जो एनर्जी है उसको बैलेंस करता है, किसके कारण, जैसे जो फ्लूइड फ्लो हो रहा है तो उसके कारण जो एनर्जी है, ठीक है, उसको बैलेंस करता है, ठीक है। अब क्या है, the law of conservation of energy state the energy can neither be create nor be destroyed, okay, but can be change from one form to another. यानी कि देखिए जो एनर्जी है आपकी, ठीक है, वो क्या है, ना ही वो क्रिएट करी जा सकती है, ठीक है, और ना ही वो डिस्ट्रॉय करी जा सकती है, वो एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में क्या करी जा सकती है, चेंज करी जा सकती है, ठीक है। ये आपका क्या है, ये लॉ है, ठीक है, इतना ही आपको इसमें लिखना है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है कि ये वाला जो है डायग्राम आपको ड्रॉ कर देना है। अभी आपको डायग्राम आई होप समझ में आ रहा होगा क्या है कि ये जो है ये आपका एक तरीके से सरफेस है और ये जो है आपका पूरा पाइप है इस तरीके से, ठीक। तो यहाँ पे इस पाइप में आपके दो पॉइंट हैं जहाँ पे आपको क्या करना है, इसका प्रेशर मेजर करना है। जैसे एक ये फर्स्ट पॉइंट है, एक ये सेकेंड, ओके, पॉइंट फर्स्ट और पॉइंट सेकेंड ये है। अब इसमें क्या है, अभी हम आपको समझाएँगे कि इसकी जो हाइट है आपकी, ठीक है, P point, P one point से और जो ये सी की ये डिस्टेंस हाइट है ये आपकी एच वन है और ये वाली आपकी हाइट एच टू है। ओके, यहाँ की आपकी वेलोसिटी बी वन है और यहाँ की आपकी वेलोसिटी बी टू है। ओके, आई होप इतनी सारी चीज़ें आपको समझ में आया होगा। और ये आपका डेमम लाइन है, डेमम लाइन यानी कि सरफेस वाली लाइन, ठीक है। अब इसको हम लोग समझते हैं। इसमें बेसिकली क्या होता है कि देखिए, at this point the fluid possess potential energy, kinetic energy and pressure energy. These energies are obtained as follows. देखिए क्या होता है कि जब आपका ये uh, पानी फ्लो हो रहा है, ठीक है, तो तीन एनर्जी इसमें लगती हैं। कौन कौन सी? पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी और प्रेशर एनर्जी। ये तीनों का कॉम्बिनेशन है। जब आपका प्रेशर यहाँ पे मेजर हो रहा हो, फ्लो, फ्लो मतलब जो आपका फ्लूइड है वो फ्लो हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे उसका ये काम है। अब देखिए उन्होंने क्या दे दिया, जो आपका मास है, ठीक है, उन यहाँ पे उन्होंने वन के जी दे दिया है, यानी जो मास यूनिट है वो वन के जी है। ओके, सो इसमें देखिए सबसे पहले कौन कौन तीन तीन एनर्जी लग रही हैं। एक लग रही potential energy, kinetic energy and pressure energy. So सबसे पहले आपने क्या किया है कि यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला लगाया है, जो कि क्या होता है एम जी एच, ठीक है। अब चूंकि हम लोग ये पॉइंट फर्स्ट यानी फर्स्ट वाले पॉइंट का ले रहे हैं तो एम जी एच, एच की जगह हम लोग एच वन लेंगे, क्यों? क्योंकि हम लोग पहले पॉइंट की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ हमने इसको एच वन ले लिया। अब यहाँ पे आपको पता होगा कि जो मास था हम लोगों का वो उन्होंने कितना दे दिया था, वन के जी, ठीक है। तो ये अगर वन से किसी चीज़ को इंटू करोगे तो उतना ही आता है। देखो इन्होंने मास दे दिया है वन के जी, तो यहाँ पे सिंपली क्या लिख दिया गया है, जी एच वन, ठीक है। तो एम को हटा के क्योंकि यहाँ पे वन है तो वन से कोई भी इंटू करोगे उतना ही आएगा, तो यहाँ पे जी एच लिख दिया है। अब देखिए जो एम है आपका मास ऑफ फ्लूइड है, जी क्या है acceleration due to the gravity and H one क्या है आपका height above the datum level, ठीक है, ये इसकी हाइट है। अब ऐसे ही आपका काइनेटिक एनर्जी का भी फॉर्मूला लगाया गया है। काइनेटिक एनर्जी की क्या होता है, one upon two M B, है ना, एम बी स्क्वायर होता है। अब यहाँ पे बी चूंकि फर्स्ट पॉइंट की बात कर रहे हैं, ठीक है, फर्स्ट पॉइंट वाले तो एम बी, बी जो थी इसकी वेलोसिटी किसकी थी, फर्स्ट वाले की, तो यहाँ बी वन लग कर दिया है। अब यहाँ भी जो मास है एम वन है, तो यहाँ हम लोग कितना लिख देंगे, one upon two B one square. Okay, so B one क्या है, velocity of fluid at point one, ठीक है। आई होप इतनी सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। ऐसे ही यहाँ पे प्रेशर एनर्जी को भी लिख दिया है। प्रेशर एनर्जी का फॉर्मूला होता है एम बी अपॉन रो, ठीक है। अब चूंकि यहाँ पे पी वन इसलिए दे दिया है चूंकि पॉइंट वन की बात हो रही, तो यहाँ पे पी वन अपॉन रो दे दिया है, चूंकि एम आपका वन है। ओके, सो पी वन क्या है, प्रेशर एट पॉइंट वन, और रो क्या है, density of the fluid. Okay, सो आई होप इतनी सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। अब क्या किया गया है, इसके बाद इन्होंने यहाँ पे total energy at point one निकाला है, यानी अगर एक पॉइंट की बात करी जाए यहाँ पे, यानी कि पॉइंट वन की, जो आपका ये पॉइंट वन है इसकी बात करी जाए तो यहाँ पे कितनी एनर्जी लग रही है, ठीक है, कितनी एनर्जी लग रही है उसकी बात करें तो इसमें तीन एनर्जी लग रही थी, कौन कौन सी, पोटेंशियल, काइनेटिक एंड प्रेशर। अब क्या करेंगे, ये तीनों एनर्जी को हम कर देंगे ऐड सिंपली, ठीक है। सो यहाँ पे हमारा क्या था, G one G H one, चूँकि एम वन आया था तो उसको हम लोगों ने हटा ही दिया था। और फिर क्या है, इसका आया था हमारा one upon two B one square और पी वन रो, ठीक है। इसको हमने, हम लोगों ने लिखा और इसको हम लोग कर देंगे ऐड, तो हम लोगों का simply total energy at, sorry, so हमारा ये हो जाएगा क्या, total energy at point one. Same as हम लोगों का यहाँ पे total energy at point two का अगर निकालते हैं तो जहाँ जहाँ वन यहाँ पे है, जैसे ये वन है, ये है, ये है, तो इस जगह पे हम टू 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 कर देंगे, चूँकि हम टू वाले पॉइंट की बात कर रहे हैं। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एच टू जो हो जाएगा हाइट ऑफ पॉइंट टू की हो जाएगी, वेलोसिटी जो है पॉइंट टू की हो जाएगी बी टू, ठीक है, और पी टू हमारा प्रेशर हो जाएगा पॉइंट टू पे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। अब क्या है, अगर पूरा प्रेशर निकालते हैं तो इन दोनों को ही ऐड कर देंगे, पॉइंट वन के प्रेशर को और पॉइंट टू के प्रेशर को, तो सिंपली हमारी ये इक्वेशन बन के तैयार हो जाएगी। और उसके बाद क्या है कि अगर हम लोग निकालते हैं क्या कि जो एनर्जी का लॉस है, ठीक है, due to the friction, okay, W is energy at by the pump, then Bernoulli equation become क्या बनेगी हमारी, ये इक्वेशन बन जाएगी, ओके। और उसके बाद क्या है कि जो these equation can be express in term head instead the instead of energy divided all the term by the acceleration due to the gravity, यहाँ पे जी है उसको यूज करके हमारी ये इक्वेशन बन जाएगी। फाइनली देखिए क्या है, बेसिकली आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है यहाँ तक, ये ही इतना यहाँ तक लिख देंगे, सफिशियंट है। अगर चाहते हैं और भी अच्छे मार्क्स पाने के लिए तो ये दोनों इक्वेशन और याद कर लीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए लिख के, इतना कर दीजिए। देखिए कुछ भी नहीं है, सिंपली क्या है आपको याद रखना है इस फार्मूले को, पोटेंशियल एनर्जी के, काइनेटिक एनर्जी के एंड प्रेशर एनर्जी के। आप पॉइंट वन की अगर बात करते हैं तो वन वन लग जाएगा, टू की बात करते हैं तो टू लग जाएगा, ठीक है। और बस कुछ नहीं, इनके फॉर्मूले को रखना है, एम इक्वल टू वन लेना है और सिंपली हम लोगों का निकल के आ जाएगा। और उसके बाद इनको तीनों को ऐड कर देना है और उसके बाद पॉइंट टू का भी सेम हो जाएगा, जहाँ वन वन है वहाँ पे टू टू हो जाएगा। और इसके बाद ये पूरी एनर्जी को ऐड कर देना है, यानी दोनों ही पॉइंट की एनर्जी को निकालने के लिए इसको ऐड कर देना है। सिंपली आपको यहाँ तक ही लिखना है। अगर आप और अच्छे मतलब मार्क्स वैसे कटेंगे नहीं, लेकिन अगर और, और अच्छे आंसर बनाना चाहते हो तो इन दोनों इक्वेशन का भी प्रैक्टिस कर लेना और लिख देना, ठीक है।
अब देख लेते हैं इसके एप्लीकेशन। बेसिकली ये सेवन मार्क्स में आता है, अगर आप वहाँ तक लिखेंगे तभी भी सफिशियंट है। इन, अगर इसके एप्लीकेशन की बात करते हैं तो ये, ये यूज होता है measurement of the fluid flow. Okay, जैसे कि यूजिंग इसमें हम लोग यूज़ करते हैं वेंचुरी, अ, मीटर्स का, ऑरिफाइस मीटर्स का। ओके, एंड सेकेंड पॉइंट की बात करें तो it is applied in, uh, automi-, atomizer और स्प्रे। ठीक है, स्प्रे बनाने में जो ऑटोमाइजर में होता है उसमें यूज होता है। एंड थर्ड अगर बात करें तो it is apply in the working of centrifugal pump, centrifugal pump में यूज होता है। And fourth one is it is easily to measure height and apply them as, uh, as sorry as an energy term which is the contribution of Bernoulli theorem. Okay, fifth one is it can be applied to calculate the power required for the flow of fluid. Okay, power required for the fo-, flow of fluid. Okay, so these are the application. तो th-, uh, thanks for watching this video. अगर आपको ये पसंद आया हो वीडियो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, और मैं इनको, अ, टेलीग्राम चैनल में इसको अपडेट कर दूंगा, आप वहाँ से जाके इसको क्या कर सकते हैं, सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। Okay, so thanks for watching this video again.